दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रशिया के su-35 और mig-35 का डिटेल में कंपैरिजन करने वाले हैं। साथ में हम ये भी जानेंगे कि दोनों फाइटर जेट में से कौन सा फाइटर जेट ज्यादा पावरफुल है। जो रशिया का su-35 है उसको सुखोई डिजाइन ब्यूरो ने बनाया है और mig-35 को मिकोयान ने बनाया है। su-35 ने अपनी पहली उड़ान 2008 में भरी थी और mig-35 ने अपनी पहली उड़ान 2016 में भरी थी। su-35 को फरवरी 2014 में सेना में शामिल किया गया था और mig-35 को जून 2019 में सेना में शामिल किया गया था। su-35 का मैक्सिमम टेक ऑफ वेट साढ़े चौंतीस हजार किलोग्राम है। वहीं पर mig-35 का मैक्सिमम टेक ऑफ वेट साढ़े चौबीस हजार किलोग्राम है। यहाँ पर सुखोई mig-35 को बीट करता है। सुखोई 35 को केवल एक ही क्रू मेंबर उड़ाता है, वहीं पर mig-35 को एक और दो दोनों ही तरीके से क्रू मेंबर ऑपरेट कर सकते हैं। और अब बात करते हैं दोनों ही फाइटर जेट के रेट ऑफ क्लाइंबिंग की, यानी कि दोनों फाइटर जेट एक सेकंड में कितनी ऊंचाई तक उड़ने में सक्षम है। जो su-35 है 280 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से आसमान की ओर जाता है और एक मिनट में सुखोई 35 पचपन हजार सौ फीट तक चले जाता है। वहीं पर mig-35 का रेट ऑफ क्लाइंबिंग 330 मीटर पर सेकंड है और mig-35 एक मिनट में पैंसठ हजार फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। यहाँ पर mig-35 Sukhoi 35 को बीट करता है। और अब बात करते हैं कि दोनों ही फाइटर जेट कितनी ज्यादा ऊंचाई तक जा सकते हैं। सुखोई 35 18,000 मीटर की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम है, वहीं पर mig-35 केवल साढ़े सत्रह हजार मीटर तक ही उड़ने में सक्षम है। यहाँ पर सुखोई 35 mig-35 को बीट करता है। और अब बात करते हैं कि दोनों ही फाइटर जेट कितनी रफ्तार से उड़ सकते हैं। su-35 की स्पीड 2390 किलोमीटर प्रति घंटा है, वहीं पर mig-35 की स्पीड 2400 किलोमीटर प्रति घंटा है। यहाँ पर बहुत ही छोटा सा स्पीड गैप है, लेकिन यहाँ पर फिर भी mig-35 Sukhoi को बीट करता है। और अब बात करते हैं दोनों ही फाइटर जेट की रेंज की। सुखोई 35 की रेंज 3600 किलोमीटर है, वहीं पर mig-35 की रेंज केवल 2100 किलोमीटर है। यहाँ पर सुखोई 35 mig-35 को बहुत ही लंबे गैप के साथ हरा देता है। और अब बात करते हैं दोनों ही फाइटर जेट के मेन कंपोनेंट की, यानी इंजन की। सुखोई 35 में A L thirty one F engine लगा हुआ है, जो ड्राई अवस्था में छियासी दशमलव तीन किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है और आफ्टर बर्नर के साथ ये इंजन 142 किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है। mig-35 में R D thirty three M K engine लगा हुआ है, जो ड्राई अवस्था में बावन किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है। आफ्टर बर्नर के साथ अठासी दशमलव दो किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है। यहाँ पर भी सुखोई mig-35 पर भारी पड़ता है। सुखोई 35 में 12 हार्ड पॉइंट लगे हुए हैं, वहीं पर mig-35 में केवल 9 ही हार्ड पॉइंट हैं। यहाँ पर भी su-35 जीत जाता है। और अब बात करते हैं दोनों ही Fighter Jet की क्रूज स्पीड की, यानी ये Fighter Jet कितनी रफ्तार से हवा में गोते लगा सकते हैं। su-35 की क्रूज स्पीड 1170 किलोमीटर प्रति घंटा है, वहीं पर mig-35 की क्रूज स्पीड 804 किलोमीटर प्रति घंटा है। यहाँ पर भी सुखोई 35 mig-35 पर भारी पड़ता है। और अब बात करते हैं दोनों ही Fighter Jet की कॉम्बैट रेंज की, यानी ये Fighter Jet कितनी दूरी पर जाकर दुश्मन देश के ऊपर हमला कर कर वापस आ सकते हैं। su-35 की कॉम्बैट रेंज 1600 किलोमीटर है, वहीं पर mig-35 की कॉम्बैट रेंज केवल 1000 किलोमीटर है। और अब बात करते हैं दोनों ही Fighter Jet में लगने वाले हथियारों की। सुखोई 35 के अंदर S-25 रॉकेट लगा होता है, लेकिन सुखोई 35 के कंपैरिजन में mig-35 में S8 रॉकेट को भी लगाया जा सकता है, S-13 को, S-25 को और S-24 रॉकेट को भी mig-35 को बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली बनाते हैं। यहाँ पर mig-35 सुखोई को पूरी तरीके से पछाड़ देता है। और अब बात करते हैं दोनों ही Fighter Jet में लगने वाली एयर टू एयर मिसाइल की। सुखोई 35 पर R twenty seven, R seventy three, R seventy seven, R seventy four, R thirty seven जैसी मिसाइलें लगी होती हैं। वहीं पर mig-35 में आर सेवेंटी थ्री और आर सेवेंटी सेवन मिसाइलें लगी होती हैं। यहाँ पर सुखोई 35 mig-35 को बीट करता है। और अब बात करते हैं दोनों ही Fighter Jet में लगने वाली एयर टू सरफेस मिसाइल की। सुखोई 35 में के एच ट्वेंटी नाइन मिसाइल को लगाया जा सकता है, वहीं पर mig-35 में के H twenty two, K H twenty nine, K H thirty eight जैसी मिसाइलों को लगाया जा सकता है। यहाँ पर mig-35 पूरी तरीके से सुखोई 35 को बीट करता है। ओवरऑल देखा जाए तो सुखोई 35 mig-35 पर भारी पड़ता है। दोस्तों अब आप बताइए दोनों में से आपको कौन सा Fighter Jet ज्यादा अच्छा लगा? आप इस बात का आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.